भारतीय स्टॉक मार्केट्स बन चुकी हैं दुनिया की चौथी सबसे बड़ी स्टॉक मार्केट। इनफैक्ट इस रेस में hong kong को पछाड़ता हुआ नजर आया है भारतीय स्टॉक मार्केट। नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार, मैं हूं साक्षी बत्रा। इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि कैसे इंडिया ने hong kong को पीछे छोड़ अब चौथा स्थान ग्रहण कर लिया है। जब हम बात करें इंडियन स्टॉक मार्केट्स की मार्केट कैप के लिहाज से अब इंडिया बन चुका है fourth largest stock market in the world. Indian stock markets की मार्केट कैप क्या है, पहले तो आप ये जानिए। मंडे के क्लोजिंग सेशन में हमने देखा कि इंडियन स्टॉक मार्केट्स की total market cap 4.33 trillion dollars यानी कि 4.33 लाख करोड़ डॉलर्स रही। वहीं अगर आप hong kong की मार्केट कैप को कंपेयर करें तो वो 4.29 ट्रिलियन डॉलर्स रही थी। इसके हिसाब से आप देख सकते हैं कि hong kong को पछाड़कर भारत बन गया fourth largest stock market in the world. अभी करंटली सिचुएशन ऐसी है कि यूएस दुनिया की सबसे बड़ी stock market in the world है, जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन फिलहाल 50.86 ट्रिलियन डॉलर्स की है। इसके बाद आता है चाइना, जिसकी मार्केट कैप है 8.44 ट्रिलियन डॉलर्स। तीसरे स्थान पर है जापान, जिसकी टोटल मार्केट कैप एक्सचेंजेस की है 6.36 ट्रिलियन डॉलर्स। अब चौथे नंबर पर आ चुका है इंडिया। हाल ही में आपने देखा था दिसंबर 5 था वो दिन जब पहली बार इंडियन स्टॉक मार्केट्स ने 4 ट्रिलियन डॉलर्स की मार्केट कैप को हासिल किया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फिगर है क्योंकि अभी भी भारतीय जीडीपी जो है 4 ट्रिलियन डॉलर्स की नहीं हुई है, लेकिन उससे पहले ही इंडियन स्टॉक मार्केट्स ने ये फीट हासिल करता हुआ दिखा। और साथ ही साथ आज की ट्रेडिंग सेशन में भी अगर आप देखें थोड़ी मामूली गिरावट है, लेकिन फिर भी hong kong की मार्केट कैप से ज़्यादा और 4.33 ट्रिलियन डॉलर्स की मार्केट कैप के लिहाज से भारत बन चुका है fourth largest stock market in the world. अब hong kong से hong kong को इंडिया ने पीछे कैसे छोड़ा, ये समझना बहुत ज़रूरी है। hong kong में लगातार स्लम्प देखने को मिल रहा है क्योंकि चाइना की अपील धीरे-धीरे दुनिया में कम हो रही है। निवेशक चाइना के अलावा बाकी मार्केट्स को खोज रहे हैं जहां पर वो निवेश करें स्टॉक मार्केट्स में और बाकी बिजनेसेस में भी, जिसकी वजह से चाइनीज और hong kong दोनों मार्केट्स में ही कहीं ना कहीं वीकनेस नज़र आ रही है। चाइना की सबसे बड़े इन्फ्लुएंशियल और इनोवेटिव फर्म्स जो हैं वो अब तक hong kong में भी लिस्टेड थे। बीजिंग की जो स्ट्रिंजेंट एंटी कोविड नॉर्म्स आए, कर्ब्स आए, रेगुलेटरी क्रैकडाउन्स उन्होंने अनाउंस किए, प्रॉपर्टी रिलेटेड क्राइसिस वहां पर हुआ, जियोपॉलिटिकल टेंशंस जो कि चाइना को वेस्ट से फेस करना पड़ रहा है, इन सभी का रेपरकशन उनको अपनी स्टॉक मार्केट्स पर देखना पड़ा।
साथ ही अगर आप इन टोटल चाइना और hong kong की स्टॉक मार्केट्स की वैल्यू को देखें तो 2021 से लेकर अब तक सिक्स ट्रिलियन डॉलर्स का लॉस हो चुका है चाइना और hong kong की मार्केट्स को। नई लिस्टिंग्स जो कि अब तक hong kong में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती थी, वहाँ पर कम देखने को मिल रही हैं। एशिया का फाइनेंशियल हब माना जाता था hong kong को, वो भी उसकी अपील धीरे धीरे कम होती हुई नज़र आ रही है, जिसकी वजह से फ़ायदा मिल रहा है इंडिया जैसी कंट्रीज़ को। और hong kong की जो हैंगसेंग इंडेक्स है पिछले चार साल से लगातार नेगेटिव रिटर्न्स दे रही है। अगर आप शंघाई चाइना की स्टॉक एक्सचेंज की बात करें तो लगातार दूसरे साल से गिरावट में ही देखने को मिली है। लेकिन इसी के कॉन्ट्रास्ट में अगर आप इंडियन स्टॉक मार्केट्स को देखें तो पिछले आठ साल से पॉजिटिव रिटर्न देती हुई आई है भारतीय इक्विटी मार्केट्स। और अब भी ऐसा देखने को मिल रहा है कि बहुत सारे एक्सपर्ट्स इंडियन स्टॉक मार्केट्स की ग्रोथ ट्राजेक्टरी को लेकर काफ़ी बुलिश हैं और वो मानते हैं ऐसे कई स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट्स हैं, चाहे वो इलेक्शन से पहले के सेंटिमेंट्स हों, बजट से पहले के इलेक्शन के सेंटिमेंट्स हों, मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशंस हों या फिर इंटरेस्ट रेट्स ग्लोबली जो कम हो सकते हैं उनका फ़ायदा हो, इन सब का फ़ायदा उनका मानना है भारतीय स्टॉक मार्केट्स को मिलता हुआ दिखेगा। In fact Indian stock markets अपने ऑल टाइम हाई लेवल्स पर पहुंचे साल 2023 में, आ, क्योंकि बुलिश इन्वेस्टर सेंटिमेंट था, domestic participation all time high पर देखने को मिला और साथ ही रिसेंटली जब नरेंद्र मोदी सरकार ने तीन स्टेट इलेक्शंस में अपनी जीत हासिल करी, इससे कहीं ना कहीं ये ज़्यादा क्लैरिटी बनी कि 2024 के जनरल इलेक्शंस में भी सेंटर में गवर्नमेंट की कंटिन्यूटी देखने को मिल सकती है, एक बार फिर से मोदी सरकार बन सकती है, जिसकी वजह से एक और बार आपको भारतीय स्टॉक मार्केट्स में तेज़ी देखने को मिली। अब आगे जाते हुए जो बड़े ट्रिगर्स हैं, बजट में क्या अनाउंसमेंट आते हैं और साथ ही साथ जो ग्लोबली सेंट्रल बैंक्स में अब रेट कट्स की स्थिति पैदा हो रही है, उससे भी एक एडेड ऑन बेनिफिट मिल सकता है भारतीय स्टॉक मार्केट्स को। तो ये तो कहानी थी कि कैसे स्टॉक मार्केट्स ने इंडिया में hong kong को पीछे छोड़ा है और अब नज़र रखी हुई है तीसरे स्थान पर, जो कि करंटली जापान में है। क्या भारतीय स्टॉक मार्केट्स इतनी सक्षम है कि जल्द ही hong kong के बाद अब जापान को भी पीछे छोड़ तीसरा स्थान ग्रहण कर सकती हैं? इसके पीछे कौन-कौन से ट्रिगर्स शामिल होंगे, कितनी मेहनत लगेगी, कितना समय लगेगा, ये जानना अभी बाकी है। इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रह सकते हैं बिजनेस टुडे बाजार पर, जिससे कि हम आपको इसी तरीके की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन से अवगत कराते रहे। तब तक के लिए नमस्कार, लेकिन इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।